दोस्तों suzlon energy की बात करें तो यहाँ पे एक के बाद एक गुड न्यूज़ का दौर शुरू हो चुका है। बहुत ज़बरदस्त गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। उसके बावजूद भी suzlon energy के स्टॉक में आज अपर सर्किट नहीं लगा, तो उसके पीछे वजह क्या है समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पे बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, यह suzlon energy BSE power index में शामिल हो सकता है। इसके अलावा आपको पता ही होगा कि ब्लैक रॉक ने बहुत बड़ा निवेश किया है सुजलॉन में। तो ये जो सारी बातें हैं, और जब बाजार में एक भयंकर तेजी का दौर शुरू हुआ है, ऐसे में अगर सुजलॉन में जो तेजी नहीं बन पा रही है बड़ी, तो क्या यहाँ से इस लेवल पे गिरावट होने वाली है? अच्छे से समझेंगे सुजलॉन के कारोबार को और सुजलॉन के प्रदर्शन को, और ये जो लेटेस्ट अपडेट है इसको भी डिस्कस करेंगे, और BSE Power Index में शामिल होने का क्या मायने है सुजलॉन के लिए वो भी समझेंगे। क्या वाकई में स्टॉक एक बड़ा मल्टी बैगर बनने वाला है, लेकिन क्या उससे पहले इसमें डिप में फिर से हमें खरीदारी का मौका मिलेगा? क्या स्टॉक आने वाले समय में फिर से थर्टी तक जा सकता है? इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग तीन बजे के आसपास का टाइम है, बाजार में ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है। बीएसई सेंसेक्स 68,762 के स्तर पर है, जहाँ पे 1.90% के बम पर तेजी बनी हुई है। लगभग 2% के आसपास बीएसई सेंसेक्स की तेजी, और आज इसने एक नया इतिहास रचा है। ऑल टाइम हाई पे हमारा बीएसई सेंसेक्स, और जो सुबह शुरुआत थी हज़ार पॉइंट की, उससे शानदार तेजी इस समय दिखाई दे रही है, यानी कोई गिरावट का माहौल दिखाई नहीं दे रहा है। अब दूसरी तरफ अगर आप देखें तो आप समझ सकते हो कि निफ्टी एनर्जी में भी शानदार तेजी बनी हुई है। 30,361 के स्तर पर 2.71% की बम्पर तेजी है, 801 पॉइंट की भारी तेजी, यानी निफ्टी एनर्जी में जो तेजी है वो सेंसेक्स के मुकाबले भी ज़्यादा है। तो समझ सकते हो कि बाजार में तो ज़बरदस्त वातावरण बना हुआ है, लेकिन सुजलॉन के स्टॉक में इस समय अपर सर्किट नहीं लगा है। इससे लोगों को बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हो रहे सब। स्टॉक की शुरुआत 41 पर हुई और यही दिन भर का ही है, क्योंकि फ्राइडे की लो थी वो 39.40 के आसपास था। जो इंट्राडे का यहाँ पे लो बना वो 39.70 का है। तो देख सकते हो कि गिरावट तो बिल्कुल नहीं हुई है, लेकिन बड़ी तेजी नहीं बन पा रही। इस समय भी स्टॉक 40.10 के आसपास, जहाँ पे 1.78% की तेजी है। तो समझ नहीं पा रहे लोग इतनी शानदार तेजी के साथ इतनी बाजार में भयंकर तेजी का वातावरण, ये स्टॉक में अपर सर्किट क्यों नहीं लग रहा है? आप समझ सकते हो इसके प्रदर्शन से कि स्टॉक दबाव में आ चुका है प्रॉफिट बुकिंग की वजह से। 24 नवंबर को स्टॉक 40.60 के आसपास था, जहाँ पे 3.6% की तेजी बनी, लेकिन 28 नवंबर को प्रॉफिट बुकिंग आ गई और स्टॉक आ गया 38.95 पर 4.1% की गिरावट के साथ में। फिर 29 नवंबर की बात करें क्लोजिंग 39.60 के आसपास, जहाँ पे 1.7 परसेंट की तेजी बनी। फिर 30 नवंबर की बात करें तो 40.75 के आसपास क्लोजिंग रही, जहाँ पे 2.9 परसेंट की फिर से तेजी बनी। लेकिन एक दिसंबर को स्टॉक 39.40 के आसपास वापस आ गया 3.3 परसेंट की गिरावट के साथ। तो ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि दो दिन की तेजी के साथ में इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ जा रही है और ये मतलब समझ सकते हो कि ये स्टॉक 40 के ऊपर जाने में अभी इस समय बहुत ज़्यादा यहाँ पे इसको स्ट्रगल करना पड़ रहा है। इसका मतलब ये है कि इसमें दबाव बिल्कुल देखने को मिल रहा है। बहुत सारे जो बड़े इन्वेस्टर जिन्होंने 18 से लेकर 20 रुपए के आसपास निवेश किया, उनके पैसे डबल हो रहे और वो बिल्कुल यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करें। अब इसके बीच में बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, suzlon energy जल्द ही BSE Power Index में शामिल हो सकता है। तो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज है। तो BSE power index, S and P BSE power index में शामिल होने का मतलब ये कि काफ़ी बड़ा निवेश आएगा आने वाले समय में सुजलॉन में। तो देख सकते हो कि suzlon energy BSE power index, S and P BSE power index में शामिल होगी। एक्सचेंज ने यह जानकारी एक दिसंबर को ही रिलीज कर दी थी। हालांकि फिलहाल इसका कोई पॉजिटिव इफेक्ट शेयर की प्राइस पे देखने को नहीं मिल रहा है। सबसे जो बड़ी बात है कि सुजलॉन पिछले कुछ समय में ही रॉकेट बना है। अट्ठाईस मार्च 2023 को ये साल के निचले स्तर पर यानी 6.96 पर था और उसके बाद आठ महीनों से भी कम समय में ये 532 परसेंट का बम्पर रिटर्न देते हुए 17 नवंबर 2023 को 44 पर पहुंच गया। तो लगभग जो स्टॉक सात रुपये से भी नीचे था वो 44 तक पहुंचा। बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक ने और इसी वजह से इस समय स्टॉक में दबाव दिखाई दे रहा है। तो S and P Dow Jones index और बीएसई के बीच में ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की हिस्सेदारी है, जिसके तहत एशिया इंडेक्स बनाया गया है, जिसमें सिर्फ देखें तो BSE Power Index में ही बदलाव नहीं किया गया है। दूसरे जो एशिया इंडेक्स है जिसमें auto, metal, capital goods, realty और पीएसयू इंडेक्स में भी बदलाव किया गया है। तो देख सकते हो कि यहाँ पे बदलाव हुआ है। B S E two hundred, B S E five hundred, one hundred fifty, mid cap two hundred fifty और देख सकते हंड्रेड ई एस जी और मिड स्मॉल कैप फोर हंड्रेड, इन सब के अंदर भी यहाँ पे बदलाव किया, इनको फिर से तैयार किया जा रहा है। तो ये बदलाव 18 दिसंबर से प्रभावी होंगे, यानी आने वाली 18 तारीख से suzlon energy इसमें शामिल हो सकता है। तो B S E Sensex fifty T M C और S N P B S E tech, S N P B S E के सी पी एस सी और S N P B S E consumer durable index में कोई फिलहाल बदलाव नहीं किया गया। तो बहुत सारी कंपनियां इस इंडेक्स में शामिल हो गई, कुछ कंपनियां इससे बाहर भी हो जाएगी। लेकिन ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है सुजलॉन के लिए कि सुजलॉन अब BSE Power Index का हिस्सा बन जाएगी। ऐसे में आने वाले समय में पावर सेक्टर की कंपनियों में जो निवेश करेगा उनका निवेश भी सुजलॉन की तरफ आता हुआ दिखाई देगा और ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है सुजलॉन के लिए। दूसरी तरफ देखें तो दुनिया की सबसे बड़ी asset manager company BlackRock ने फाइव परसेंट की स्टेक लिया सुजलॉन में। अब आप समझ सकते हो कि कितने बड़े निवेशक हैं, उनके पास कितना सारा एक्सपीरियंस है, वो पूरी अपनी रिसर्च करने के बाद ही किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं। और अगर उनकी राडार पे सुजलॉन आ चुका है तो आप समझ सकते हो कि सुजलॉन के लिए आने वाले समय में तेजी का दौर बिल्कुल आ सकता है। आप समझ सकते हो कि यह जो ब्लैक रॉक है, ये बहुत बड़े निवेशक है, इन्होंने फाइव परसेंट की स्टेक लिए सुजलॉन में। अब आप ये समझ सकते हो कि ये जो इन्होंने निवेश किया है अभी, ये रिसेंटली इन्होंने twenty four point seven lakh share लिए, यानी पॉइंट जीरो टू परसेंट की स्टेक बढ़ाई है। लेकिन ये टोटल जो उनकी स्टेक है अब जाके वो five point zero one percent तक पहुंच गई है। और फिलहाल देख लो कि ब्लैक रॉक के पास suzlon energy के सिक्सटी एट करोड़ शेयर है। तो आप समझ सकते हो कि एक बड़े इन्वेस्टर के तौर पे वो सुजलॉन में शामिल हुए और इसके पीछे वजह विजन, आने वाले इसमें सुजलॉन में जिस तरह से एक के बाद एक संभावना पॉजिटिव बन रही है तो उनको पता है कि ये स्टॉक दौड़ेगा जरूर और इसीलिए इन्होंने इस लेवल पे खरीदारी की है। और अभी समझ सकते हो जो उनका एंट्री लेवल है वो फोर्टी रुपीज़ के आसपास है, जिससे कह सकते हैं कि आने वाले समय में यहाँ से बड़ी तेज़ी की संभावना बनेगी। लेकिन जिस तरह से माहौल बन रहा है उस हिसाब से यहाँ पे थोड़ा सा दबाव तो देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक तरफ तो बाजार में बारह सौ पॉइंट की तेज़ी सुजलॉन इस समय नहीं दौड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे इसके लिए एक और गुड न्यूज़ साथ में अब निकल के आएगी और वो होगी कि जो म्यूचुअल फंड का जो ग्रुप है, जिसमें आप देखें तो association of mutual fund in India यानी ए एम एफ आई, वो जनवरी से अपनी नई लिस्ट को फिर से जारी करेंगे। उसमें suzlon energy स्मॉल कैप में इस समय है, वो मिड कैप में जा सकता है, उसका मार्केट कैप बढ़ा है और इस वजह से अब वो मिड कैप का हकदार है। तो मिड कैप में आने का मतलब यह है कि इस लिस्ट में आने के बाद सुजलॉन में और बड़ा निवेश आएगा। तो एक के बाद एक बहुत सारे अचीवमेंट हो रहे हैं। इससे पहले मॉर्गन स्टैनली के ग्लोबल इंडेक्स एम एस सी आई ने इसको शामिल कर लिया है और वहाँ से निवेश भी आना शुरू हो गया है। तो ये सारी बातें साबित करिए कि सुजलॉन आने वाले समय एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। लेकिन इस समय करंट लेवल पे देखें तो सुजलॉन में दबाव दिखाई दे रहा है और अगर आप नई खरीदारी करना चाहते तो थोड़ा सा वेट करें, डिप में खरीदारी के बारे में सोचें, लेकिन इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इसको बने रहे, ये आने वाले समय आपको मालामाल कर देगा। यहाँ पे जो बड़ी अपडेट एक और निकल के आ रही है, इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी का जो आने वाला समय पोर्टफोलियो बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि आप देखें तो जो कॉप ट्वेंटी एट हुआ है यूएन में, उसमें कम से कम एक सौ अठारह देशों ने एक ट्रीटी साइन की है, जिसमें देखें तो ये एक एग्रीमेंट साइन किया कि इस के अंदर जो रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी है उसको तीन गुना करना है, यानी उसके लिए बहुत सारा निवेश भी होगा। तो दो हज़ार तीस तक देखें तो आप समझ सकते हो कि इसकी कैपेसिटी को तीन गुना करने की सभी देशों ने अपनी हामी भरी है। और इंडिया ने इस बार जो जी ट्वेंटी को फोकस रखा था ग्रीन एनर्जी के लिए और उसका अब फल देखने को मिल रहा है जब कॉप ट्वेंटी के अंदर बड़ा फैसला लिया गया। तो इस समय देखें तो करंट कैपेसिटी है वो three thousand four hundred gigawatt की है, उसको ग्यारह हज़ार गीगावाट तक पहुँचाना दो हज़ार तीस तक। तो ये समझ सकते हो कि बड़ा विजन है और ऐसे में इस सेक्टर की जितनी संबंधित कंपनियां वो काफ़ी शानदार प्रदर्शन करेगी और डेफिनेटली इसकी प्राइस भी बढ़ेगी। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि सुजलॉन में निवेश करें। इसका बिजनेस भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। आप देखें तो दो हज़ार उन्नीस में जहाँ पे इनका रेवेन्यू five thousand twenty four crore के आसपास था, जो दो हज़ार तेईस में बढ़ के five thousand nine hundred seventy crore के आसपास पहुँच गया है। और दो हज़ार बाईस में काफ़ी शानदार था six thousand five hundred eighty one crore के आसपास। लेकिन ओवरऑल देखें तो प्रदर्शन काफ़ी अच्छा है।
और प्रॉफिट में तो बात करें तो कंपनी लगातार लॉस में थी। 2019 में 1531 करोड़ का लॉस था जो 2020 में बढ़ के 2691 करोड़ तक पहुंच गया, लेकिन अब 2023 में 2887 करोड़ का बम्पर प्रॉफिट हुआ है। तो भारी लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है। कंपनी ने अपने कर्ज को चुका दिया है और कंपनी ने अपने गिरवी शेयरों को छुड़ाया। ये सारी बातें साबित करी है कि सुजलॉन एक बड़ा मल्टीबैगर बनेगा। तो अगर आपके पास लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो थोड़ा-थोड़ा निवेश शुरू करें, एक साथ एग्रेसिव खरीदारी न करें, क्योंकि अभी भी इसमें थोड़ी सी गिरावट की संभावना बनी हुई है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.